नमस्कार दोस्तों, मेरी कुछ तीखी और मीठी दुनिया में आप सभी का स्वागत है। आज ठंड बहुत ज़्यादा है तो घर में फरमाइश हुई पकोड़े खाने की। किसी ने कहा आलू के खाना है तो इन्होंने कहा कि मिर्च के खाना है और बेटी ने कहा कि इसे गोभी के पकोड़े खाना है। आइए हम सबकी फरमाइश पूरी करते हैं। पकोड़े बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम बेसन लिया है, इसमें स्वादानुसार नमक डाला है, दो से तीन चम्मच मैंने चावल का आटा डाला है और चुटकी भर मैंने बेकिंग पाउडर डाला है। सबको मिक्स कर पानी की सहायता से एक बढ़िया से बैटर तैयार कर लिया है। पकौड़े बनाने के लिए मैंने आलू को पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है, मिर्ची को धो करके साफ करके सुखा लिया है और गोभी को भी मैंने ढाई सौ ग्राम गोभी को मैंने छोटे छोटे टुकड़े में कट कर दिया है और उन्हें गर्म पानी जिसमें नमक मिला है दो से तीन मिनट तक के लिए छोड़ दिया था। गर्म पानी से गोभी को निकाल करके अलग प्लेट में रख दिया है।
हम मिर्च के अंदर भरने के लिए एक बढ़िया सा मसाला तैयार करेंगे।
और इसी मसाले को हम पकौड़े के ऊपर भी स्प्रिंकल करेंगे। तो आइए चलिए हम मसाला तैयार करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी ली है, उसमें मैंने सादा नमक, थोड़ा सा काला नमक और लाल मिर्च और चाट मसाला डाला है और उसमें मैंने भुना हुआ जीरा भी डाला है। इस तरह से मसाला मैंने तैयार कर लिया है। अब हम मिर्च लेते हैं, उसको बीच में से चीरा लगाते हैं और जो मसाला हमने तैयार किया है ना, उसको हम उस मिर्च के अंदर अच्छी तरह से भर देंगे। ये जो मोटी मिर्च होती है ना, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है, तो इसे चटपटा बनाने के लिए हम ये मसाला उसके अंदर अच्छी तरह से भरेंगे। इस तरह से हम सारी मिर्चों को मसाला भर करके तैयार करके रख लेंगे। देखिए हमने सारी मिर्च को तैयार कर लिया है मसाला भर करके। तो अब आइए अब हम चलते हैं पकौड़े बनाने के लिए। पहले हम गैस चालू करेंगे, उसके ऊपर कढ़ाई रखेंगे गर्म होने के लिए और उसमें तेल डालेंगे पकौड़े तलने के लिए। जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम एक एक कर मिर्च को बेसन में डुबाएँगे और गरम तेल में छोड़ते जाएँगे। अब मिर्च के पकौड़ों को उलट पुलट करके पूरी तरह से सुनहरा होने तक अच्छी तरह से तल लेंगे। देखिए किस तरह से ये पूरे सुनहरे हो गए हैं। जब अच्छी तरह से तल जाएं, सुनहरे हो जाएं, कुरकुरे हो जाएं, तब अब इनको प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए ये मिर्च के पकोड़े तैयार हो गए हैं। हमने पकोड़े में डालने के लिए जो मसाला तैयार किया था ना, अब वो हम इन पकोड़ों के ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। अब हम तलेंगे गोभी के पकोड़े। तो गोभी के पकोड़े बनाने के लिए हम गोभी के फूल को जो हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट किए थे उनको हम पकोड़े के घोल में डुबा डुबा कर तेल में छोड़ते जाएंगे और जब पकोड़े सुनहरे हो जाएंगे तब अब पकौड़ों को प्लेट में निकाल लेंगे और वही तैयार जो पकोड़े का मसाला था उसको हम सभी पकौड़ों के ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। तो अब हम चलते हैं आलू के पकोड़े बनाने। तो आलू के पकोड़े बनाने के लिए हम एक एक स्लाइस को उठाएंगे, पकौड़े के घोल में डुबाएँगे और गरम तेल में उसको हम डीप फ्राई कर लेंगे। इसी तरह से हम फिर से वही मसाला हम पकौड़ों के, आलू के पकौड़े में भी स्प्रिंकल कर देंगे। तो देखिए तैयार हो गए हमारे आलू के, गोभी के और मिर्च के पकौड़े। आप भी बनाइए, खाइए और खिलाइए। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।